विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन को कौन नहीं जानता। थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और मास एनर्जी समीकरण यानी E is equal to M C square को देने वाले अल्बर्ट आइंस्टीन को 100 वर्ष पूर्व नोबेल पुरस्कार मिला था। इस शताब्दी समारोह को, जो नोबेल पुरस्कार का शताब्दी समारोह है, आज AMU का फिजिक्स डिपार्टमेंट इसको बड़े ही उत्साहपूर्वक मना रहा है। हमारे साथ aligarh muslim university के जनसंपर्क अधिकारी उमर सलीम पीरजादा हैं, उनसे जानेंगे किस तरह का उन्होंने ये सेलिब्रेट किया है नोबेल पुरस्कार के 100 वर्ष होने पर जो अल्बर्ट आइंस्टीन को मिला था। सर, आपसे जानना चाहेंगे किस तरह से सेलिब्रेट कर रहा है ये AMU?
देखिए, aligarh muslim university की संग बुनियाद रखने वाले सर सैयद अहमद खां का ये कौल था, ये मत था, ये विश्वास था कि साइंटिफिक टेम्पर जो है वो स्टूडेंट्स में irrespective the caste, creed, region, religion, colour, ये इंड्यूस होना चाहिए। क्योंकि और क्योंकि किसी भी इदारे की, किसी भी इंस्टीट्यूशन की, किसी भी यूनिवर्सिटी की जो लाइफ लाइन होती है वो रिसर्च होता है, शोध होता है। और अगर साइंटिफिक टेम्पर आपके अंदर है, स्टूडेंट्स के अंदर वो इनकलकेट होता है, तो उनकी एनर्जीज़ को सिंक्रोनाइज करके किस तरह से नए नए शोध हों, रिसर्च हों, डिस्कवरीज हों, इन्वेंशंस हों, जो एक यूनिवर्सिटी या एक इंस्टीट्यूशन की वाइब्रेंसी होती है वो फिर ग्रोथ जो है नेशन की उसमें काम में आती है। तो साइंटिफिक टेम्पर मेरे ख्याल से सर सैयद अहमद खां को बहुत हद तक Albert Einstein, जिसके बारे में आज फिज़िक्स डिपार्टमेंट उनकी centenary celebration of the award, उनको नोबेल अवार्ड मिला था 1921 में, अब 2021 में है, तो वो सेलिब्रेट कर रही है। तो आज department of physics aligarh muslim university की 100 साल awarding Nobel prize to Albert Einstein, इसको सेलिब्रेट कर रही हैं, जिसमें उन्होंने प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है जिसका नाम रखा गया ऑनलाइन मोड पे centenary year of Nobel prize to Albert Einstein. और जैसा कि आपको मालूम है कि फिज़िक्स में जो सर्विसेज रही हैं, थ्योरेटिकल फिज़िक्स के बारे में भी आपने बात करी, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की आपने बात करी, E is equal to M C square पे आपने आ, हल्का सा आ, इशारा किया। तो हम बताएं कि discovery of law of photo electric effect जो था, अब फोटो एनर्जी की हर जगह बात हो रही है, सोलर एनर्जी की बात हो रही है, तो उसके कहने कर्णधार उसके दधीची थे ये तो इस तरह से देखा जाए कि जर्मन में पैदा हुए थे और उसके बाद उन्होंने अपनी पढ़ाई जो है थ्योरेटिकल फिजिस्ट और ज़्यादातर ये as a physicist of all times बड़े सबसे बड़े फिजिशियंस जो हैं उसमें इनका नाम अग्रणी पंक्ति में गिना जाता है। थ्योरी और रिलेटिविटी के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं और important contribution to the development of theory of quantum mechanics की तरफ भी जो आपने इशारा किया उसमें भी बात करी। एक वाइब्रेंसी है इस aligarh muslim university की कि जो भी शोध होता है आजकल मालूम है रिसर्च, और अभी एन आई आर एफ की जो रैंकिंग आई नेशनल, उसकी जो रैंकिंग आई है उसमें ख़ास तौर से रिसर्च को सिरे फहरिस्त रखा गया है। कितने रिसर्च हो रहे हैं, कितनी डिस्कवरीज हो रही हैं, कितने पेटेंट्स हो रहे हैं, उस सिलसिले में देखा जाए तो एक बहुत अच्छी, पिछले बार भी हुआ था, आप याद करते हैं उन लोगों को जिन्होंने सिर्फ देश में नहीं बल्कि दुनिया को ऐसा उपहार के रूप में चीज़ें दी है। नौजवान जो लोग शोध कर रहे हैं, खासतौर से फिजिक्स डिपार्टमेंट, क्योंकि जाहिर सी बात है उनसे रिलेटेड है, वो लोग आगे आए। यहाँ पर इसी का संबोधन करते हुए chairperson of the physics department doctor Jayaprakash साहब ने इसके बारे में बात करी और इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाया। और इनॉग्रल प्रोग्राम में वाइस चांसलर प्रोफेसर तारिक मंसूर साहब ने इससे कहा और ख़ासतौर से उन्होंने नौजवानों से अपील करी, क्योंकि ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई है उसमें मल्टी डिसिप्लिनरी चीज़ों पे तवज्जो दी गई है। तो मतलब कि मतलब कि आर्ट्स का आदमी भी फिजिक्स और साइंस पढ़ सकता है, मेडिसिन भी दे, दे, देख सकता है, नैनो टेक्नोलॉजी की तरफ भी अग्रसर हो सकता है अपने इंटरेस्ट के हिसाब से। पूरा पैटर्न जो है रेवोल्यूशनाइज्ड हो रहा है। इस पैंडमिक के दौर में, चैलेंजिंग टाइम में आप किस तरह से अपनी एनर्जीज को, स्टूडेंट्स की एनर्जी को सिंक्रोनाइज करके और भी चीज़ों को, ये जो मल्टी डिसिप्लिनरी कल्चर जो डेवलप हो रहा है उसको किस तरह से आप आगे ले जा सकते हैं, उस पर भी एक इशारा करा गया है। मैं थोड़ा सा आपको और बात करना चाहूँगा कि इसके अलावा जो इस इस फील्ड के जो रिलेटेड लोग हैं, राइट, अभी भी शोध कर रहे हैं, गेस्ट ऑफ ऑनर में प्रोफेसर अविनाश सी पांडे साहब जो डायरेक्टर हैं inter university accelerator centre New Delhi के, उन्होंने भी बताया कि किस तरह से जो आइंस्टाइन साहब की खोज थी और जो डिफरेंट साइंटिफिक या फिजिक्स से रिलेटेड जो डेवलपमेंट्स हो रहा है इस वक्त वर्ल्ड में, ग्लोबल मार्केट में, उस पर उन्होंने रोशनी डाली। मैं थोड़ा सा आपको और बात करना चाहूँगा कि इसके अलावा जो इस इस फील्ड के जो रिलेटेड लोग हैं, राइट, अभी भी शोध कर रहे हैं, गेस्ट ऑफ ऑनर में प्रोफेसर अविनाश सी पांडे साहब जो डायरेक्टर हैं inter university accelerator centre New Delhi के, उन्होंने भी बताया कि किस तरह से जो आइंस्टाइन साहब की खोज थी और जो डिफरेंट साइंटिफिक या फिजिक्स से रिलेटेड जो डेवलपमेंट हो रहा है इस वक्त वर्ल्ड में, ग्लोबल मार्केट में, उस पर उन्होंने रोशनी डाली। और यहाँ पर चीफ गेस्ट जो थे on the occasion professor Ajay K Ghatak साहब, जो एमरेटस प्रोफेसर हैं, उन्होंने वक्त दिया, हम उनके बहुत ही मशकूर और ममनून हैं। Indian Institute Institute of Technology Delhi से हैं, उन्होंने अपनी टॉक डिलीवर करी है एवोल्यूशन ऑफ क्वांटम थ्योरी पे, और उससे 45 मिनट का उनका संबोधन रहा है। इसमें रिसर्चर्स थे, इसमें टीचर्स थे, और ऑनलाइन में काफ़ी स्टूडेंट्स जो हैं मेरे ख्याल से पूरे हिंदुस्तान के, उन्होंने इसमें पार्ट लिया। और वोट ऑफ थैंक्स जो वहाँ यहाँ के डीन प्रोफेसर मोहम्मद अशरफ साहब ने दिया, और साथ में वर्तमान परिदृश्य में आइंस्टाइन के कार्य का महत्व पे एक कंपटीशन ऑर्गेनाइज करा गया which was open for all, और निबंध लेखन प्रतियोगिता को भी इसमें आगे लगा गया। और दूसरी बात है ग्राफिक डिज़ाइंस के थ्रू जो 1921 से लेके अब तक जो डेवलपमेंट हुए हैं, ख़ास तौर से और कंट्रीब्यूशन फिजिक्स डिपार्टमेंट का रहा, उसको भी स्टूडेंट्स के लिए ओपन किया गया और उसमें उन्होंने पार्ट लिया और इनामात भी ऑनलाइन मोड में वर्चुअल सर्टिफिकेट भी दिए गए।
ये प्रोग्राम पूरा ऑनलाइन था।
ये पूरा प्रोग्राम ऑनलाइन था।
कितना फ़ायदा मिलेगा इस इस तरह के प्रोग्रामों से, क्योंकि एक एक विश्व प्रसिद्ध साइंटिस्ट को याद करना, इसके अलावा बहुत से साइंटिस्ट ऐसे हैं उनको उनको याद करना, AMU के लिए के जो छात्र हैं जो रिसर्च में हैं ख़ासतौर से, उनको कितना फ़ायदा मिलेगा इस ऐसी चीज़ों से?
देखिए, आपको मालूम है कि एक तो मतलब कि एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ख़ास तौर से जो सिर फहरिस्त है aligarh muslim university रिसर्च में, और आप देखते हैं जो इंडेक्स आया है या साइंटिफिक इंडेक्स है, जो एन आई आर एफ की मापदंड है, उसमें हमेशा जो है आप टेंथ रैंक में है इस वक्त ऑल ऑल इंडिया रैंकिंग पे, तो ये बताता है कि रिसर्च को प्रमोट करना है। और इस तरह से नोबेल लॉरिएट से बड़ी चीज़ क्या होगी, जिनके सर सैयद अहमद ख़ान से ख़ुद अब बड़े अच्छे संबंध और बहुत सी हद में सर सैयद अहमद साहब उनसे राय मशवरा भी करते थे। और तो इस तरह से सौ साल हुए हैं और एक ओकेजन होता है, बहाने में होते हैं कि आप ले के आएँ और प्रोजेक्ट करें स्टूडेंट्स में ये भावना हो, क्यों क्योंकि जो जिन जिन चीज़ों पे आप बात कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं या बहुत से जहनों में सवालात उठते हैं, उन लोग को एक बार फिर से रिविज़िट करने की ज़रूरत होती है उनके काम को। और फिज़िक्स डिपार्टमेंट की जो वाइब्रेंसी रही है वो हमेशा कैरी फॉरवर्ड। आपको जैसे मालूम प्रोफेसर तकाकी काजीता आए थे, न्यूट्रॉन फिजिक्स पे उनका वो था। और यहाँ के बहुत से हमारे रिसर्चर्स जो हैं या बहुत से हमारे ऐसे स्टाफ मेंबर्स हैं डिफरेंट फील्ड्स में जो वर्ल्ड के साथ कोलेबोरेशन जो हो रहा है, सब ये इंस्टीट्यूशंस के साथ कोलेबोरेशन हो रहा है, जो साइंटिफिक एक्सचेंज प्रोग्राम्स हो रहा है, उस वाइब्रेंसी को लेके आगे बढ़ रहे हैं। इससे इंस्टीट्यूशन जो है वो मजबूत होता है। जब इंस्टीट्यूशन मजबूत होता है, रिसर्च बढ़ता है, उसका रिफ्लेक्शन देश के निर्माण के लिए आता है, काम आता है। और नेशन बिल्डिंग का काम AMU हमेशा करती रही है और वो संभव नहीं हो सकता है जब तक आप स्टूडेंट्स की एनर्जी को सही डायरेक्शन में, सही टाइम में नहीं करें। और मैं कहूँगा कि न न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है उसने एक बार फिर से एक वाइब्रेंसी और एक सेंस ऑफ, अ, कहना चाहिए, अ, इनोवेशन और नया डायरेक्शन आयाम दिया है। तो हम मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के भी शुक्रगुजार हैं और यहाँ के प्राइम, प्राइम मिनिस्टर और यहाँ के जो असातिज़ा कराम हैं, ख़ासतौर वाइस चांसलर प्रोफेसर तारिक मंसूर साहब, और इस चीज़ को प्रमोट करने के लिए जो एक्टिविटीज़ करते हैं हमारे टीचर्स स्टूडेंट्स के साथ कोलैबोरेट करके और दूसरे यूनिवर्सिटीज़ के साथ कोलैबोरेशन है। बहुत से ऐसे रिसर्च हैं आपको मालूम है जिसमें हम लोगों का, आ, रिसर्च चल रहा है और अभी जल्दी यहाँ पर जो है डिफेंस कॉरिडोर खुला है, तो बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो रही हैं, स्किल डेवलपमेंट की हो रही हैं। तो इस तरह से जो प्रोग्राम्स हैं वो इन चीज़ों को, अ, को नया, अ, मार्गदर्शन देता है और मिनिमम टाइम में maximum carpet area of deliverance वो क्रिएट कर रहा है।
शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे aligarh muslim विश्वविद्यालय के जनसंपर्क अधिकारी उमर पीरजादा, जो बता रहे थे कि इस तरह के जो कार्यक्रम होते हैं, जो विश्व प्रसिद्ध या देश के बड़े साइंटिस्ट होते हैं, उनके द्वारा किए गए काम, उस पर अगर रिसर्च करते हैं यहाँ के AMU के स्टूडेंट्स, तो ये देश के निर्माण में बहुत बड़ी भागीदारी होगी। प्रदीप कुमार, ABP Ganga, अलीगढ़।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।